Hello students, last lecture में हमने सेकंड चैप्टर है जो हमारा हनी सकल का, उसके फाइव पैराग्राफ्स कंप्लीट कर लिए थे। How the dog found himself a new master. इस चैप्टर के हमने फाइव पैराग्राफ्स कंप्लीट कर लिए थे। आज हम सिक्स पैराग्राफ करने जा रहे हैं। So let's read. They walked on and soon saw a herd of cows, but just as they were about to come up to it, they were stopped by a terrible noise. The cows were mooing loudly and running in a panic in all directions. वे चलते गए और शीघ्र ही उन्होंने गाय का एक झुंड देखा, लेकिन जैसे ही वे उनके पास उनके पास पहुँचने उनके पास पहुँचने ही वाले थे कि एक भयंकर शोर ने उनकी गति को रोक दिया। गायें ऊंची ऊंची आवाज़ में रंभाने लगी और वह और डर के मारे सभी दिशाओं में भाग रही थी। मूइंग होता है रंभाना, हर्ड होता है झुंड, टेरिबल होता है भयानक, लाउडली होता है जोर से। एक बार दोबारा देख लेते हैं हम six paragraph. They walked on and soon saw a herd of cows, but just as they were about to come up to it, they were stopped by a terrible noise. The cows were mooing loudly and running in a panic in all directions. वे चलते गए और जल्दी ही उन्हें गायों का एक झुंड देखा, लेकिन उन जैसे ही उनके पास पहुंचने वाले थे, एक बहुत जोर के आवाज़ आई जिससे वह रुक गए। गायें ऊंची ऊंची आवाज़ में रंभाने लगी और डर के मारे सभी दिशाओं में भाग रही थी। अब हम सेवन्थ पैराग्राफ करेंगे। The bear looked out from behind a tree and then he too ran hastily deeper into the forest. रीछ ने एक वृक्ष के पीछे से देखा और तब वह भी घने जंगलों में भाग गया। एक बार हम दोबारा रीड करेंगे। The bear looked out from behind a tree and then he too ran hastily deeper into the forest. रीछ ने एक पेड़ के पीछे से देखा और तब वह भी घने जंगलों में भाग गया।
Now why did I have to come here, said he to the dog. It is the lion who rules the forest in this part. अब मुझे यहाँ क्यों आना पड़ा, उस कुत्ते ने कहा, जंगल के इन भागों में शेर का राज है। The lion, who is he? शेर वह कौन है? Don't you know he is the strongest beast on earth. क्या तुम नहीं जानते इस धरती का वह सबसे शक्तिशाली पशु है? Well then I will say goodbye to you bear. I want a master who is stronger than anyone on earth. ठीक है तब रीछ, मैं आपको अलविदा करता हूँ। मैं ऐसा स्वामी चाहता हूँ जो इस धरती पर सबसे शक्तिशाली हो। अब हम एक बार दोबारा करेंगे। Now why did I have to go here, said he to the dog. It is the lion who rules the forest in this part. The lion, who is he? Don't you know he is the strongest beast on earth? Well, then I will say goodbye to you, bear. I want a master who is stronger than anyone on earth. अब मुझे क्यों यहाँ आना पड़ा, उस कुत्ते ने कहा, जंगल के इन भागों में शेर का राज है। शेर वह कौन है? क्या तुम नहीं जानते वह इस धरती का सबसे शक्तिशाली पशु है। ठीक है रीछ, अब मैं तुम्हें अलविदा करता हूँ। मैं ऐसा मालिक चाहता हूँ जो इस धरती पर सबसे शक्तिशाली हो। एट है हमारा, and off the dog went to ask the lion to be his master. और कुत्ता शेर को अपना स्वामी बना, बनाने के लिए वहाँ से चल दिया। The lion agreed to it and the dog stayed with him and served him for a long, long time. It was a good life and he had nothing to complain of, for there was no stronger beast in the forest than the lion, and no one dared touch the dog or offend him in any way. शेर इस बात पर सहमत हो गया और कुत्ते, कुत्ता उसके पास रहा और बहुत लंबे समय तक उसने शेर की सेवा की। यह एक अच्छा जीवन था और अब उसकी कोई भी शिकायत नहीं थी, क्योंकि जंगल में शेर से सबसे अधिक शक्तिशाली कोई अन्य पशु नहीं था और किसी में भी कुत्ते को छूने या किसी भी तरह से उसे तंग करने की हिम्मत नहीं थी। एक बार दोबारा रीड कर लेते हैं हम।
And off the dog went to the ask the lion to be his master. The lion agreed to it to it and the dog stayed with him and served him for a long, long time. It was a good life and he had nothing to complain for. There was no stronger beast in the forest than the lion, and no one dared touch the dog or offend him in any way. और कुत्ता शेर को अपना मालिक बनाने के लिए वहाँ से चल दिया। शेर इस बात पर सहमत हो गया और कुत्ता उसके पास रहने लगा और बहुत लंबे समय तक उसने शेर की सेवा की। यह एक अच्छा जीवन था और अब उसकी कोई शिकायत भी नहीं थी, क्योंकि जंगल में शेर से अधिक शक्तिशाली कोई नहीं था और किसी की हिम्मत नहीं थी कुत्ते को छूने की या कुत्ते को किसी भी तरह से तंग करने की। नाइन्थ पैराग्राफ है हमारा। But one day the two of them were walking side by side along a path that ran amid bare cliffs when all of a sudden the lion stopped. He gave a great roar and struck the ground angrily with his paw with such force that a hole formed there. <clears throat> Then he began to back away very quietly. लेकिन एक दिन वे दोनों एक साथ एक रास्ते पर चले जा रहे थे जो कि पेड़ के साथ चट्टानों के बीच से गुजरता था। तब अचानक शेर रुक गया। वह जोर से दहाड़ा और जमीन पर अपने पंजे से गुस्से से इतनी जोर से प्रहार किया कि वहाँ एक गड्ढा बन गया। तब वह चुपचाप पीछे खिसकने लगा। What is it, master? Is anything wrong? Asked the dog surprised. स्वामी क्या कर रहे हो, क्या कुछ गड़बड़ है? कुत्ते ने हैरान होकर पूछा। I smell a man coming this way, the lion said. We had better run for it or we will in trouble. मुझे इस रास्ते से एक आदमी की सुगंध आ रही है, शेर ने कहा। हमारे लिए अच्छा रहेगा कि हम यहाँ से भाग लें, वरना हम मुसीबत में होंगे। Oh well, I will say goodbye to you, lion. I want a master who is stronger than anyone on earth. अरे तो ठीक है, मैं तुम्हें अलविदा कहता हूँ। मुझे ऐसा स्वामी चाहिए जो धरती पर सबसे अधिक शक्तिशाली हो। एक बार हम दोबारा रिवाइज कर लेते हैं इस पैराग्राफ की। लेकिन एक दिन दोनों एक साथ रास्ते पर चले जा रहे थे जो कि पेड़ सहित चट्टानों के बीच से गुजरता था। तब अचानक शेर रुक गया। वह जोर से दहाड़ा और जमीन पर अपने पंजे से प्रहार करने लगा।
उसने इतनी ज़ोर से प्रहार किया कि धरती पर गड्ढा हो गया। तब वह चुपचाप पीछे जाने लगा। स्वामी, क्या कर रहे हो? क्या कुछ गड़बड़ है? कुत्ते ने हैरान होकर पूछा। मुझे इस रास्ते पर से एक आदमी की गंध आ रही है, शेर ने कहा। हमारे लिए अच्छा होगा कि हम यहाँ से भाग लें, वरना हम मुसीबत में होंगे। अरे तो ठीक है, मैं भी तुम्हें अलविदा कहता हूँ। मुझे ऐसा स्वामी चाहिए जो धरती पर सबसे अधिक शक्तिशाली हो। लास्ट पैराग्राफ है हमारा। And off the dog went to join the man and he stayed with him and served him faithfully. This happened long long ago, but to this day the dog is man's most loyal servant and knows no other master. और कुत्ता आदमी से मिलने के लिए चला गया, वह उसके पास रहा और स्वामी भक्तिपूर्ण रूप से उसकी सेवा की। यह बहुत समय पहले की बात है, लेकिन आज भी कुत्ता मनुष्य का सबसे अधिक स्वामी भक्त पशु है और वह किसी अन्य मालिक को नहीं जानता है। एक बार दोबारा रीड करेंगे हम। और कुत्ता आदमी से मिलने के लिए चला गया और वह उसके पास रहा और उसने अच्छे से उसकी सेवा की। यह बहुत समय पहले की बात है, लेकिन आज भी कुत्ता मनुष्य का सबसे अधिक स्वामी भक्त पशु है और किसी अन्य मालिक को नहीं जानता। आज हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। कल से हम वर्ड मीनिंग क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। Okay, have a good day.